सो वेरी गुड मॉर्निंग। आज अपन अपने लेक्चर में बात करेंगे artery, vein and capillary, इन तीनों के अंदर क्या डिफरेंस होता है, क्योंकि कई बार अपन कंफ्यूज हो जाते हैं कि artery का काम क्या होता है, Veins का काम क्या होता है एंड capillaries का काम क्या होता है। इसी कंफ्यूजन को इस लेक्चर में दूर करेंगे। इससे पहले आप चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, आपके लिए इतनी मेहनत करते हैं तो एक सब्सक्राइब तो बनता ही है। तो चलिए अपन अपने टॉपिक पे आते हैं, बात कर लेते हैं artery, vein and capillary, इन तीनों के अंदर क्या डिफरेंस रहता है। तो पहले डिफरेंस की बात करें तो जो Arteries होती है ना, ये क्या करती है, ऑक्सीजनेटेड जो ब्लड होती है उसको क्या करती है, कैरी करने का काम करती है। मतलब ऑक्सीजनेटेड ब्लड को एक जगह से दूसरी जगह पे ले जाने का काम करती है। इसमें एक अपवाद आ जाता है, एक्सेप्ट आ जाता है, वो है पल्मोनरी artery. ये क्या करती है, डीऑक्सीजनेटेड जो ब्लड होता है उसको कैरी करती है। तो याद रखना, कई बार, बहुत बार अपन कंफ्यूज हो जाते हैं कि artery का काम क्या रहता है, artery क्या करती है, प्योर ब्लड को क्या करती है, ट्रांसपोर्ट करती है इंप्योर ब्लड को। तो artery क्या करती है, ऑक्सीजनेटेड मतलब प्योर ब्लड को क्या करती है, ट्रांसपोर्ट करती है। लेकिन इसमें भी एक अपवाद आ जाता है, वो आ जाता है पल्मोनरी artery. ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है। जो पल्मोनरी Arteries होती है ये क्या करती है, इंप्योर artery है लेकिन क्या कर रही है, इंप्योर ब्लड को ट्रांसपोर्ट करने का काम करती है। वेन की बात करें तो वेन क्या करती है, डीऑक्सीजनेटेड मतलब जो इंप्योर ब्लड होता है उसको क्या करती है, कैरी करने का काम करती है। अपवाद के रूप में आ गया पल्मोनरी vein. ये दोनों एक दूसरे के क्या आते हैं, अपवाद आते हैं, क्योंकि पल्मोनरी vein क्या करती है, यहाँ पे ऑक्सीजनेटेड जो ब्लड होता है, प्योर ब्लड होता है, उसको ट्रांसपोर्ट करने का काम करती है। जबकि पल्मोनरी artery होती है ये तो क्या करती है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को, एंड जो पल्मोनरी vein होती है ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड को क्या करती है, ट्रांसपोर्ट करती है। दोनों एक दूसरे के क्या हो गए, अपवाद हो गए। अब बात कर लेते हैं capillary. तो capillary का काम होता है कि ये ऑक्सीजनेटेड एंड डीऑक्सीजनेटेड दोनों टाइप के ब्लड को क्या करती है, कैरी करने का काम करती है। That's clear. Okay, next point की बात करें तो आ जाता है ये क्या करते हैं, जो artery होती है हार्ट से बॉडी की ओर ब्लड ले जाने का काम करती है। तो artery क्या करती है, हार्ट से क्या करती है, पंप करती है ब्लड को बॉडी की ओर। जबकि जो Veins होती है, Veins क्या करती है, बॉडी से वापस हार्ट की ओर ब्लड भेजने का, सप्लाई करने का काम करती है। तो artery तो क्या करती है, ब्लड को हार्ट से बॉडी की ओर भेजती है, जबकि Veins होती है बॉडी से हार्ट की ओर वापस ब्लड को भेजती है। ओके, capillary क्या है, दोनों के बीच की लिंक है, मतलब artery और vein के बीच का लिंक क्या है, आपकी capillary आ जाती है। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो जो Arteries होती है ये रेड देखने में कैसी होती है, रेड कलर की होती है। कैसी होती है, रेड कलर की होती है। जबकि जो Veins होती है ये कैसी होती है, कलर में ब्लू कलर की होती है। जबकि जो capillary होती है ये क्या होती है, मिक्स कलर होती है, रेड एंड ब्लू, दोनों के दोनों मिक्स कलर के अंदर आपको capillary देखने को मिल जाएगी। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो artery के अंदर क्या होता है, हाई प्रेशर होता है। Artery का प्रेशर कैसा होता है, ब्लड क्या होता है। अब देखिए हाई प्रेशर क्यों हो रहा है, क्योंकि हार्ट क्या कर रहा है, हार्ट से बॉडी की ओर क्या जा रहा है, ब्लड जा रहा है। तो हार्ट क्या करता है, बॉडी को पंप करता है। तो सीधी सी बात है, किसी चीज को पंप कर रहे हैं तो वो प्रेशर से आगे की ओर जाएगा। तो हार्ट क्या होता है, artery के अंदर क्या होता है, ब्लड फ्लो क्या होता है, हाई प्रेशर होता है, ब्लड का फ्लो क्या होता है, हाई होता है। जबकि जो Veins होता है इसके अंदर लो प्रेशर होता है। सीधी सी बात है, एकदम मतलब हार्ट से आपके पैर के नाखून तक ब्लड गया है, तो अब नाखून के अंदर तो ऐसे है नहीं कि एक हार्ट नाखून में भी लगा रखा है कि भाई नाखून भी अब क्या करेगा, ब्लड को पंप करेगा, नहीं, वो क्या करेगा, वहां पे क्या करेगा, प्रेशर लो रहेगा। एंड जो capillaries होती है इसके अंदर भी क्या रहता है, ब्लड का जो प्रेशर रहता है वो लो रहता है। अब क्वेश्चन आ जाता है क्यों रहता है, तो ये नेक्स्ट पॉइंट के अंदर पर बात करेंगे। इनकी जो ल्यूमन होती है, artery की जो ल्यूमन होती है वो कैसी होती है, नेरो होती है, जबकि वेन की ल्यूमन क्या होती है, वाइड होती है, मतलब चौड़ी होती है। एंड capillary क्या होती है, एक्सट्रीमली, मतलब और भी ज्यादा क्या होती है, नेरो होती है इनकी ल्यूमन। तो देखिए जो ल्यूमन होता है ना, एक तरह से मान लीजिए यही क्या करता है, ब्लड के प्रेशर को कंट्रोल करता है। आप ल्यूमन की स्ट्रक्चर देख रहे हैं, ल्यूमन क्या है, नेरो। अब सीधी सी बात है, आपने कोई मशीन लगा रखी है, पंप लगा रखा है, अब वो पंप क्या आगे से पाइप ही क्या है, पतला है, तो सीधी सी बात है जो भी वो प्रेशर होगा वो प्रेशर क्या रहेगा, बहुत तेजी से रहेगा। इसलिए क्या रहता है, artery के अंदर प्रेशर तेज रहता है, क्योंकि इसकी ल्यूमन क्या होती है, नेरो होती है। जबकि वेन की बात करें तो वेन के अंदर प्रेशर लो क्यों रहता है, प्रेशर लो इसलिए रहता है क्योंकि इसकी ल्यूमन क्या होती है, चौड़ी होती है। मतलब ना तो कोई पंप है, कुछ ही नहीं है, नॉर्मली क्या मान लीजिए ब्लड आ रहा है, लेकिन क्या है उसका जो भाग है आगे का जहां से ब्लड निकल रहा है वो क्या है, चौड़ा है, तो सीधी सी बात है प्रेशर भी क्या रहेगा, कम रहेगा। एंड जो capillary होती है इसके अंदर भी लो प्रेशर रहता है, क्योंकि आगे जाके क्या रहता है, इसका भाग चाहे कितने भी चौड़ी हो चाहे कितनी भी पतली हो, पानी क्या आएगा या ब्लड क्या आएगा, एकदम धीरे धीरे आएगा। आप अपने जो घर पे मोटर वगैरह रहती है उसके एग्जाम्पल से समझ सकते हो। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो जो artery होती है इनके अंदर जो वॉल्स होते हैं, मतलब जो सेमिल्यूनर जो वॉल्व होते हैं वो क्या रहते हैं, इनके अंदर अब्सेंट रहते हैं। जबकि जो वेन होती है इसके अंदर वॉल्स जो कौन सा सेमिल्यूनर जो वॉल्व होता है वो क्या होता है, प्रेजेंट रहता है, प्रेजेंट हो रहता है। एंड जो capillary रहती है उसके अंदर वॉल्व क्या रहता है, अब्सेंट रहता है। अब बात आ जाती है कि वेन के अंदर जो आपका वॉल्व है ये प्रेजेंट होने का क्या काम है, ये क्या करता है, ब्लड के जो मतलब ब्लड का जो बैक फ्लो होता है उसको क्या करता है, रोकने का काम करता है। सीधी सी बात है, artery के अंदर वाल्व एब्सेंट इसलिए होंगे क्योंकि हार्ट है, हार्ट क्या कर रहा है, ब्लड को पंप कर रहा है, तो ब्लड क्या कर रहा है, एक ही डायरेक्शन के अंदर जा रहा है। जबकि जो Veins होगी, वेन में कोई भी पंप करने का काम नहीं है, Veins से का काम क्या है, अपने आप ब्लड को लेके आना। तो इनमें क्या लगे रहते हैं, वाल्व लगे रहते हैं जो ब्लड को वापस ऑर्गन के नहीं जाने देते, वापस कहां लेके जाता है, हार्ट के पास लेके जाने का काम होता है। तो मतलब Veins का जो अंदर जो वॉल्व होते हैं, सेमिलुनर जो वॉल्व होता है उसका काम होता है prevent back flow of blood, blood के बैक फ्लो को रोकने का काम होता है। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें, लास्ट पॉइंट की, तो जो artery होती है इसके अंदर थ्री लेयर क्या रहती है, प्रेजेंट रहती है। Artery में तीन लेयर प्रेजेंट रहती है, Veins में भी ती-, तीन लेयर प्रेजेंट रहती है, एंड जो capillary होती है इसके अंदर एक लेयर प्रेजेंट होती है। अब artery के अंदर तीन लेयर कौन कौन सी होगी, एक तो आ गई tunica externa, tunica media and tunica intima.
Veins के अंदर भी तीनों प्रेजेंट रहेगी, tunica externa, media and intima, जबकि capillary के अंदर ओनली फॉर एक लेयर प्रेजेंट होती है जिसका नाम आता है ट्यूनिका इंटीमा। जैसा कि आप डायग्राम में देख रहे हैं, देखिए जो ट्यूनिका एक्सटर्नल, नाम से पता चल रहा है सबसे बाहरी एक्सटर्नल होगी, सबसे बाहरी होगी, वो तो क्या होगी, ट्यूनिका एक्सटर्ना होगी। बीच वाली लेयर होगी ट्यूनिका मीडिया, मतलब मीडियम, ये क्या होगी, बीच वाली लेयर होगी। ट्यूनिका इंटीमा मतलब सबसे इंटरनल जो लेयर होगी उसको बोलेंगे ट्यूनिका इंटीमा बोल देंगे। तो ये थे Arteries, Veins and capillary के अंदर डिफरेंस, जो कई बार एग्जाम में इन्हीं में से क्वेश्चन पिकअप कर लिया जाता है और आपको पूछ लिया जाता है। तो I hope आपके सारे के सारे डाउट हैं वो क्लियर हो चुके हैं और इसके जो कंप्लीट नोट्स हैं वो आपको टेलीग्राम पे मिल जाएंगे, वहां से आप इनको डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ सिर्फ समझने के अकॉर्डिंग था, I hope आपको समझ में आ गया होगा और वीडियो भी अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक भी कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो चलिए नेक्स्ट लेक्चर में पर फिर मिलेंगे। Thank you.